तो चलिए जोस्तों शुरू करते हैं आज हम लोग science का question करने वाले हैं जो अभी-अभी exam हुआ है jackboard class 10th 2023 के exam में करने वाले है 400 objective question ठीक है और इसका answer देख लिजेगा तो पहला question पुछा गया था कि किस दरपन में वास्तविक focus होता है इंग्लिस में जो लोग पढ़ना चाते हैं वें इंग्लिस में पढ़ सकते हैं which mirror has a real focus ठीक है तो इसका right answer हो जाएगा उत्तल दरपन यानि कि कौन केव option 2 आगे देखते है question number 2 इसमें पुछा गया था कि motor वाहन के सामने कौन सा दरपन लगा होता है तो इसका सही उत्तर हो जाएगा उत्तर यानि किसका भी answer हो जाएगा option 2 convex ठीक है next देखते है question number 3 तो तीन नंबर में पुछा गया था कि यदी एक lens की छमता minus 2 diopter है इसकी focus दूरी क्या होगी ठीक है तो इसकी focus दूरी हो जाएगी minus 50 cm option 3 आगे देखते हैं चौथा question पुछा गया था कि निम्ण में से किस मैध्यम का अप्रतनांग जो है अधिकतम होता है ठीक है तो किस मैध्यम का अप्रतनांग अधिक होता है option 3 पांचवा question इसमें पुछा गया था कि जराद रिष्टी दोस किस परकार के lens द्वारा दूर किया जाता है option 3 किसका साई answer हो जाएगा यानि कि deep boxy lens ठीक है bifocal lens इंग्लिस में बोलेंगे अगला देखते है question number 7 तो इसमें पुछा गया है कि खत्रे का निसान किस रंग का बना होता है right answer हो जाएगा option 2 लाल रंग का ठीक है red अगे देखते है question number 8 इसमें पुछा गया है कि विभांतर का SI मातरक क्या होता है तो विभांतर का साही मात्र होता है वॉल्ट, option 1 साही हो जाएगा, ठीक है, question number 9 देख लेते हैं, तो इसमें पुछा गया है, कि बिद्धुत परिपत में धारा की माप के लिए, किसका अपयोग किया जाता है, तो इसका साही उतर हो जाएगा, emitter का अपयोग किया जाता है, ठी मिनट में इसको second में चेक किजेगा, आगे देखते हैं, question number 11 की ओर, तो question number 11, इसमें पुछा गया है, कि एक यूनिट विद्धुत उर्जा का मान कितना होता है, तो इसका साही उतर हो जाएगा, 3.6 इंडू 10 का power, 6 J, ठीक है, आगे देख लेते हैं, तो next question, 12 number, इसमें ठीक है, हम भी start करते रहते हैं, तेरा number question है, कि लगू पथन, जब short circuit होता है, तो उस समय परिपत में विदु धारा का मान क्या हो जाता है, तो बहुत ज्यादा मात्रा में हो जाता है, हम लोग बलते हैं कि overload हो गया, line में इसलिए soft circuit हो गया, option 1, बहुत अधिक, very high, option 1, ठीक ह चोदर number question, इसमें पुछा गया है, कि निला लिटोंस पेपर किस से लाल हो जाता है, सही उतर हो जाएगा, option 1, अमल से, acid, ठीक है, तो देखे हैं, अगला question है, इसमें पुछा गया है, कि निम्न में कौन, छार है, ठीक है, तो यह तो benjoic acid है, NaCl तो एक लवान है, यानि की न होता है, ठीक है, तो gypsum का रासाइनिक सुतर होता है, CSO4-2H2, ठीक है, और plaster of Paris का होता है, CSO4-2H2, हाप H2, ठीक है, और इसमें डेल H2 मिला के, हम लोग इसको gypsum बना देते हैं, question है, यहाँ पे equation दिया गया है, कि समीकरन, 17 नमर question में है, कि समीकरन CSO3, यानि कि calcium carbonate को जब अभिकरिया है, तो दोस्तों, यहाँ जो है, वियोजन अभिकरिया है, जिसको आप गटन अभिकरिया भी बोलते हैं, English में बोलते हैं, decomposition, ठीक है, option 2, 18 नमर question देखिए, इसमें पुछा गया था, कि जल के विद्दूत अभिकरिया में, cathode पर कौन सी gas मुक्त होती है, सही उत चैन अभिकरिया का दूसरा नाम है, redox अभिकरिया है, ठीक है, बीच नमर question, इसमें पुछा गया था, कि बिद्दूत, निम्न में, बिद्दूत का सरवत्नम चालक क्या है, सबसे अच्छा चालक होता है, चांदी, लेकिन चांदी यहाँ पर option नहीं है, तो हम लोग इंग्लिस में, metalloids है, आगे देखते हैं, 22 number question, पुछा गया था, कि सीसा और टीन की मिस्र धातु को कहते हैं, सीसा और टीन की मिस्र धातु को बोलते हैं, solder, option 1, ठीक है, आगे देखते हैं, question number 23, इसमें पुछा गया था, कि CNH2N plus 2, किसका सामायन ने सूतर है, तो CNH2N plus 2, L can का सामायन ने सूतर है, option 1, ठीक है, next देखते हैं, 24 number question, इसमें पुछा गया है, कि LD height का परिकरियात्मक समू कौन सा है, तो right answer हो जाएगा, minus CHO, option 2, 25 number question, देखिए, इसमें पुछा गया है, कि ethanol, sodium से अभी किरिया कर, कौन सा gas बनाता है, तो सही उतर हो जाएगा, hydrogen gas बनाता ह option 1, आगे देखिए, 26 number question, इसमें पुछा गया है, कि आदुनिक आवर्त साड़नी में, आवर्तों की संख्या कितनी है, तो आदुनिक आवर्त साड़नी में, आवर्तों की संख्या है, साथ, option 1, ठीक है, next question देखते है, question number 27, इसमें पुछा गया है, कि सव पोसी, पोसन के लि कि जठर गरंतियां कहां पर पाई जाती है तो यहां जो है आमासाय में पाई जाती है अश्टोमक में यानि कि पैट में ठीक है आगे देखते हैं कोशन है कि पित रसका स्राव होता है तो पित रसका स्राव कहां से होता है यह होता है यकरेट से हमारे लिवर से ठीक है और पित इसमें पाई जाती है और इसे मास्टर गलंती भी कहा जाता है अगला है कि घेंगा रोग पनपता है तो घेंगा रोग होने का मुई के करण होता है हमारे बोड़ी में जो है आयोडिन की कमी हो जाती है ठीक है ऑप्सन फोर फिर आदमी को थायरवीड हो जाता है जिसको हम राइट अंसर हो जाएगा option 3 अगला question देखते हैं 33 number इसमें पुछा गया है कि मानव में निसेचन की किरिया कहा होती है सही उतर हो जाएगा दोस्तों फिलोपियन ट्यूब यानि की फिलोपियन नलिका में होती है option 4 ठीक है आगे देखते हैं 34 number question इसमें पुछा गया है कि किसी गाओं की sorry किसी गाओं यार किसी जीव की जीनी सनरचना क्या कालाती है जीन जेनेटिक्स जो हता है उसकी सनरचना को हम लोग बोलते हैं genotype ठीक है नाम भी मेच करता है तो आप लोग यहां से भी आप लोग कर सकते थे अगला question देखते हैं 34 number के बाद हमारा 34 number पुछा गया था कि एक history में link गुंसुत्र पाए जाते हैं chromosome पाए जाता है महिलाओं में x x और पूरुसों में x y तो right answer हो जाएगा option 1 x x आगे देखते हैं इसमें पुछा गया था कि जैव आवर्धन करने वाला रसायन कौन सा है राइड उत्र हो जाएगा डी डी टी ठीक है और पारा भी होता है लेकिन पारा यहां पर option में नहीं है पारा को हम लोग short में hg लिखने हैं ठीक है hg मतलब पारा इंडी डी टी सही उत्र हो जाएगा 37 नमर पुछा गया था कि बाग वो भोगता है तो बाग जो है एक तृत्य पोसी अस्तर का भोगता है तृत्य पोसी अस्तर ठीक है थार्ड ट्रॉपिक लेवल हो जाएगा option 3 38 नमर पुछा गया था कि चिपको अंदोलन कब प्रारम किया गया है तो राइट उत्तर हो जाएगा 1972 ठीक है 1912 में प्रारम किया गया था 1973 तक चला था आगे देखते हैं तो question number 49 इसमें पुछा गया था कि पवन चक्की से उपयोगी उर्जा प्राप्त करने के लिए पवन का न्यूंतम वेग कितना होना चाहिए सही उत्तर हो जाएगा 15 किलोमेटर परती घंटे की स्पीड होनी चाहिए कम से कम ठीक है उससे ज़्यादा भी हो सकता है लेकिन उससे कम नहीं होना चाहिए 40 number question इसमें पुछा गया था कि जल बिद्दू सैंतर किस उर्जा को बिद्द उर्जा में रुपांतरित करता है तो जल बिद्द सैंतर जो है इसस्तिज उर्जा को बिद्ध उर्जा में रुपांतरित करता है option for is marriage उत्तर हो जाएगा तो इस तरह से हम लोग 400 question का answer कर लिये है I hope कि आपके 30 plus questions सही होए होंगे ठीक है तो इस तरह से अभी दो paper और भी बाकी है मैं उन दोनों का जल्दी से बना दूँगा जैसे exam होगा एंड जितने भी इसका PDF का link भी आपको वीडियो के description में दिया जा रहा है तो आप लोग वहाँ से भी इसको solve कर सकते हैं अगर आप exam देने वाले हैं in future तो अच्छे से solve कर लिजिए और practice करते रहे हैं ठीक है मेरी और से all the best and जितने भी question class 11 12 graduation post graduation सब इके महीं यहां पर upload करता हूं तो चैनल पर पहली बार आए तो subscribe कर लिजिएगा मिलते हैं अगली वीडियो में नमस्कार